कैसे हो आप सर मैं हूँ शिल्पा सूरी और मेरे चनलर पर आपका बहुत-बहुत स्वागत है फ्रेंड्स आज मैं आपके साथ शियर करूंगी कॉफी फेशिल की वीडियो और अगर आपको मेरे वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ला के लिए हमें थोड़ी सी कॉफी लेनी है यह देखिए मैंने आदा चम्मच से भी कम कॉफी लिए और इसमें अलोवीरा जैल एड़ किया इन दोनों को अच्छी तरह से मिक्स करना है हमारा फर्स्ट स्टैप क्लेंजिंग रेडिया सेकिंड स्टैप फ्रेंड्स है स्क्रब क करनी है हाफ चम्मच से भी कम आपको शुगर एड़ करनी है और आदा चम्मच हमने इसमें नारियल का तेल डालना है मैंने यहां से थोड़ा सा लिया था बाद में मैंने और एड़ किया था कॉफी भी मुझे थोड़ी लगी थी तो कॉफी मैंने बाद में और एड़ की थी यह देखिए फ्रेंड्स मैंने नारियल का तेल और एड़ किया है इसे अच्छी तरह से मिक्स कीजिए सेक्ट स्टेप फेशियल कॉफी फेशियल स्क्रब रेडिया थर्ड हमें चाहिए कॉफी थोड़ी सी कॉफी चाहिए इसमें हमने एक चमच मिलक एड़ करना है इसमें मिलक एड़ कर लिया अब इसमें मैंने हाफ चमच से कम हनी मतलब शह Wanna say अग51 के लिए इन तनों चीजों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और अच्छी तरह से मäसराज करना है फोर्थ हमें पैक बनाना है, पैक बनाने के लिए हमें चाहिए सबसे पहले आदा चमच कॉफी, इसमें मैंने आदा चमच दहीं डाला है, फूल क्रीमी दहीं चाहिए हमें, देखिए, और इसमें मैंने आदा चमच बेसन का डाला है, और एक विटमिन E का कैपसुल, देखिए अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है हमारा फोर्थ और लास्ट स्टेप फेशिल कॉफी पैक रेडिया सबसे पहले हमें करनी है क्लिंजिंग ये देखिए मैंने डॉट डॉट करके अपने पूरे फेस पे और नेक पे इसे अपलाई कर लिया और इसके अच्छी तरह से मसाज करनी है इसमें हमने अलोवीरा आड की हुई है जो हमारी स्किन को हाइडरेट भी करेगी इसकी दो मिनट तक हमने मसाज करनी है अच्छी तरह सर्कुलोर मोशन में मसाज कीजिए अपनी फेस की कॉफी हमारे फेस में इंस्चेंट ग्लो लेके अठी है यह देखिए मैंने इसके इच्छी तरह से मसाज कर लिया आप चाहे तो वाइब्स की हैल्प से इसे क्लीन कर सकते हैं और चाहे तो फेस वाश भी कर लीजिए यह देखिए मैंने अपना फेस वाश कर लिया और एक clean towel से अपने face को clean कर लिया तो friends अब मुझे scrub करना है coffee scrub इसमें हमने चीनी को add किया है तो ये step थोड़ा सा messy हो सकता है but at the end हमें result बहुत अच्छा मिलेगा इसकी भी हमने अच्छी तरह से massage करनी है अपने face पे इसमें हमने नारियल का तेल add किया है जो हमारी skin को dry नहीं होने देगा और चीनी हमारे face पे अच्छी तरह से scrub का काम करेगी अच्छी तरह से massage कीजिए इससे हमारी जो भी dead skin है वो भी कतम हो जाएगी circular motion में अच्छी तरह से massage कीजिए अपनी neck पे भी अपनी face पे भी इसके भी आपको दो मिनट मसाज करनी है यह देखे मैंने टो मिनट इसके massage कर लिया और अब मैं अपना face wash करूँगी तो मैंने अपना face wash कर लिया है और एक clean towel की help से अपने face को clean कर लिया है तो friends अब third step है massage यह देखिए इसे मैंने अपने face पे apply कर लिया है और अच्छी तरह से अपने face पे इसके massage करनी है 5 मिनट तक आपको इसके massage करनी है हमने scrub में नारियल का तेल एड़ किया था इसलिए हमारी skin बिल्कुल भी dry नहीं होगी और अच्छी तरह से massage हम कर सकते हैं यह देखिए अच्छी तरह से अपने lips की side पे nose की side पर अच्छी तरह से इसके massage कीजिए 5 मिनट तक अच्छी तरह आपको इसके massage करनी है यह देखिए मैंने 5 मिनट इसके massage कर लिया और एक wipes की help से मैंने अपने face को clean कर लिया आप चाहे तो face wash भी कर सकते हैं मेरा face clean हो गया है अब मुझे अपना fourth step coffee pack लगाना है अपने पूरे face पर और neck पर इस pack को आपको लगाना है और 10 मिनट के लिए इसे सूखने देना है यह देखिए फ्रेंड्स अब यह पैक सूख गया है और अब मैं फेस वाश कर लिया है और आप मेरे face पर देख सकते हैं कि कितना मेरा face कितना clean लग रहा है देखिए फ्रेंड्स कितना clean कितना glowing लग रहा है तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरे यह वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए थैंक्यू आप आप